दोस्तों, ज़्यादातर लोग google pay से किसी दूसरे bank account में पैसा transfer करना तो जानते ही होंगे, लेकिन अभी भी कई सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें google pay की मदद से पैसे transfer करना नहीं आता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि कैसे आप google pay की मदद से किसी भी bank account में पैसे transfer कर सकते हैं, चाहे दूसरा बंदा जिसको आप पैसे भेज रहे हैं वो google pay चलाता हो या नहीं हो, आप डायरेक्टली उसके bank account में पैसे transfer कर सकते हैं। बिल्कुल आसान भाषा में आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको google pay एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। कुछ इस टाइप का आपको इसमें होम पेज दिखाई पड़ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट में ही आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है बैंक transfer का। तो यहाँ पे आपने बैंक transfer वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं उस बंदे का आपने bank account नंबर यहाँ पे डाल लेना है, जिस भी बंदे को आप यहाँ पे पैसे transfer करना चाहते हैं, और यहाँ पे दोबारा से उसका bank account यहाँ पे आपने एंटर कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आईएफएससी कोड, उसका उसके बैंक का आपने आईएफएससी कोड यहाँ पे डाल लेना है। एग्जाम्पल के लिए आईएफएससी कोड आप कहीं भी google में भी आपको ये आईएफएससी कोड मिल जाएगा। एक ब्रांच का एक सेपरेट आईएफएससी कोड होता है। जैसे कोई एग्जाम्पल के लिए अगर हम एसबीआई ब्रांच का एक आईएफएससी कोड लें तो कुछ इस तरह से होता है S B I N zero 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 seven zero zero, कुछ इस तरह से आईएफएससी कोड अलग अलग ब्रांच का अलग अलग होता है। और उसके बाद आपने उस बंदे का नाम यहाँ पे एंटर कर लेना है जिस भी बंदे को आप पैसा transfer करना चाहते हैं। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं हमने bank account नंबर यहाँ पे डाल लिया है और bank account नंबर को दोबारा से यहाँ पे हमने डाल दिया है और इसके बाद हमने उसके ब्रांच का आईएफएससी कोड भी यहाँ पे डाल लिया है। जैसे ही आप यहाँ पे आईएफएससी कोड डालते हैं तो उसके नीचे पे उसके ब्रांच का नाम शो होने लगता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके ब्रांच का नाम अभी यहाँ पे शो हो रहा है। इसके बाद आपने उस बंदे का account नंबर डाल के कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका बैंकिंग नेम कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखाई पड़ता है। इससे आप ये कंफर्म हो सकते हैं कि आपने जो account नंबर डाला है वो सही सही डाला है। आप यहाँ पे नाम से कंफर्म हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपने अमाउंट डाल लेना है कि कितना अमाउंट, कितना रुपया आप उसे transfer करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के लिए जस्ट मैं आपको यहाँ पे दिखाने के लिए एक रुपया अभी इस बंदे को transfer कर रहा हूँ। यहाँ पे अमाउंट डालने के बाद यहाँ पे आप नोट कुछ लिख भी सकते हैं कि आपने किस लिए उसको पैसा transfer किया है। चाहे तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं और चाहे तो इसे नहीं भी लिख सकते हैं। अमाउंट डालने के बाद आपको यस या टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने अपना वो वाला bank account यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है जिस भी bank account से आप पेमेंट करना चाहते हैं। इसके बाद आपने पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद ये आपसे अभी आपका छः डिजिट का यूपीआई पिन डालने के लिए बोल रहा है। तो जैसे ही आप अपना यूपीआई पिन डालते हैं इसके बाद आपने टिक ये यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं आपने इस बंदे को अभी पैसे transfer कर दिए हैं। यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है कि आपने इतना रुपया इस बंदे को अभी पे कर दिया है। इसके बाद आपने सीधे यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और अगर आप यहाँ पे हिस्ट्री देखना चाहते हैं मैंने कब और कितना इस बंदे को पैसा transfer किया है, तो यहाँ पे आप हिस्ट्री भी देख सकते हैं। थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, ये वाला ऑप्शन आपको दिखाई पड़ता है, तो इस पर आपने क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं थोड़ी ही देर पहले हमने इस बंदे को पैसा transfer किया है, तो ये सबसे ऊपर अभी दिखाई पड़ रहा है। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो पूरी डिटेल आपकी ये दिखाई पड़ती है कि आपने इस बंदे को सक्सेसफुली पैसा transfer कर दिया है। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसान तरीके से आप google pay की मदद से किसी भी bank account में पैसा transfer कर सकते हैं। धन्यवाद।